ब्रेक के बाद आपका स्वागत है दी उपोगता सरंक्षन संगटन की मासिक बैटक का आईजन किया गया जिसके अधिक्षता संगटन के अधिक्ष अधिक्ष एड़ोकेट सुषिल सर्माने की इस अबसर पर हमिरपूर में लोगों को पेश आरही समस्याओं पर चच्चा की गए तो हमिरपूर मेडिकल कॉलिज में सीनिर सिटिजन को पेश आरही समस्याओं के साथ अपरेशन के लिए कई कई दिनों तक इंतजार की जाने पर जल्द सीला पट्राशन के पास समस्य रखने का प्रस्ताब डाला गया दी उपवोगता सरक्षन संगटन की मासिक बैटक का आयोजिन किया गया जिसकी अधिक्ष था संगटन के अधिक्ष एड़ोकेट सुशील सर्मा ने की इस अबसर पर हमिरपूर में लोगों को पेश आ रही समस्याओं पर चर्चा की गई तो हमिरपूर मेडिकल कॉलिज में सीनियर सीटिजन को पेश आ रही समस्याओं के साथ आपरेशन के लिए के के दिनों तक इंतजार की जाने पर जल्द जीला परशासन के पास समस्य रखने का परश्टाब डाला गया पैठंग में आज जो हमीरपूर के सांसद हैं हमने उनको बथाई परस्ताव पारित किया है और हमने केंदर सरकार में आशा व्यक्ति की है कि केंदर सरकार में आने वाले समय में उन्हें महत्वपूर्ण जीमेदारी भी दी जाएगी जो हमीरपूर के लोग हैं उनको उमीद ह इस बारे में तो हम प्रधान मंद्री शीर नरेंदर मोदीजी से भी इस बात की मांग करते हैं कि हमारे जो हमीरपूर के सांसद हैं उन्हें हमीर अपने मंद्री मंदल में महत्पूर्ण सांदिया जाए बैटक में शेहर की सीवरेज बेवस्ता सुचारू डंक से ना होने पर चर्चा की गई तो डुगगा के पास नेजी स्कूल और सरकारी स्कूल के बाहर सड़क पर स्पीड ब्रेकर बड़े बनाये गए हैं जिसके कारण अकसर बाहन चालकों को असुबदा हो रही है इन समस्याओं पर बैटक में गहनता से चर्चा की गई और सबंदित विबाग ने पत्तल लिख कर समस्या के हल करने के लिए कुहार लगाई दूसरा जो हमारे पास एक बड़ा गंभीर मामला आया है उस वो है सीवरेज की समस्या जो के स्थानों पर जो है वो सीवरेज किसी किनी प्रभावशाली लोगों द्वारा तोड़ दी गई है उसके बारे में लिखी तूर्प से हमारे पास शिकाइत आई है दूसरे हमारे पास एक शिकाइत आई है कि जो बड़ू क्षेतर है उसमें जो अभी तक सीवरेज शुरू नहीं हुई है और कुछ लोगों ने उस सीवरेज का जहां तक बनी है उसमें जो है वो कनेक्शन ले लिया गया है जो कि जिससे की बीमारी फैलने का डर वहां पे इस तरह से प्रदूशन फैलता है तो उसे बीमारी का भी बहुत बड़ा खत्रा बना हुआ है हमीरपूर से लेके मर्टनसी तक रोड है वहां पे दूसरका के पास एसडी पबलिस स्कूल और एक दूसरा स्कूल जो है सरकारी स्कूल जो है वहां पे जो स्पीड ब्रेकर है बहुत ज़ादा लगा दिये हैं और उससे अचानक लोगों जो ट्रैफिक बेवस्ता है वो एक दम से ट्रैफिक रुपता है तो काफी खत्रा बना रहा था तो हम चाहते हैं कि उसको जो है स्पीड ब्रेकर तो बने रहें लेकिन स्पीड ब्रेकर कुछ इस तरह से बने ताक तो शहर में कई जगाओं पर स्वीवरेज की समस्या की शिकायतों पर जल्द परसाइसन के पास जाकर समस्या हल करने की मांग की जाएगी साथ ही बैठक में सूरत में हुए अगनिकायन के बाद हमीरपुर में कोचिंग सेंटरों में सुरक्षा विवस्ता की चेकिंग करने की मांग की गई अद्धी हमीरपुर भोकता सरक्षन संगठन की जो आज बैठक हुई इसमें बहुत से मुद्दों पर विचार विमर्ष किया गया जिनमें सबसे बड़ा मुद्द था हमीरपुर में जो मेडिकल कॉलेज है रादा ग्रिशन मेडिकल कॉलेज जो है उसमें जो विरिष्ट नागरिकों को वरिटा नहीं दी जाती है जब देखते हैं तो पिछे से ही सरकार के आदेश है कि विरिष्ट नागरिकों को हर जगा प्रात्मिक्ता दी जाए तो वरीता दी जाए और उन्हें प्राथमिक्ता के अधार पर देखा जाए इसके साथ ही गुजरात में हुए भेंकर अगनी कान में जहां 16 से अधिक शातर जो है अपनी जान गवाँ बैठे हैं इससे हमने एक संग्यान लेते हुए जिला प्रशासुन से मांग की है कि हमीरप प्रशाशन त्यार है कि किस प्रकार से इस घटना गरम से निबट सकता है तो इस बारे में पहले ही जारी करें Medical College में senior citizenों को पेश आरी समस्यों पर जीशी शर्मा और मनसुख पठनिया का कहना है कि अस्पिताल में senior citizenों को कोई सुबिदा नहीं है और प 1920 से लेकर इलाज करवाने के लिए दिखतें पेश आती हैं उन्होंने बताया कि मरीजों को आपरेशन करवाने के लिए 6-6 महीने का इंतजार करना पड़ रहा है प्राइर्टी पर देखा जाए लेकर वहां सिस्टम यह है कि टोकन नंबर के साल से अब आज पढ़ती है इतना का जाओ इतना का जाओ तो अगर कुछ शिनियर सिटिजन है उसका टोकन नंबर लेट है तो वह सारा जिन बैठा रहे तो उनको कोई परासमिकता का कोई पोचा ज चाहिए कुछ साल पहले भी यह मुद्दा उठा था तो उस वकत हाद से परचिये बनती थी तो पिले रंग की परचिये इंट्रोडीउस की गई ताकि डाक्टर साहिवां को वो देखने में असानी हो और वो बुला ले अपना होस्पिटल बनाया है ना इसके अंदर जो जितने भी पैथलोजी है वो अपने अपनी मर्जी से पैसे लेते हैं या तो इनका फिक्स रेट कर दिये जाए या गौर्मिट को फुद अपना खोला जाए ताकि लोग आपना जो है वो टेस्ट बगारा जो है वो सही डंग से करा सके और इनका तो एक कोई अलग भाव है तूसरे का अलग भाव है तीसरे का अलग भाव है जिनके जितने भी वहां पर बैठे हैं उस अब का अलग लग भाव है इससे गरीब लोगों को बड़ी परिशानी होती है